Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Study With Jyoti. तो आपने लास्ट वीडियो में क्या देखा था कि हमने Emptyrelation की डेफिनेशन देखी थी और Universal Relation की डेफिनेशन देखी थी और कुछ एग्जाम्पल्स देखे थे, राइट। तो आई होप आपको वहां तक बिल्कुल क्लियर है। तो आज हम इसके कुछ और टाइप्स ऑफ relation देखने वाले हैं, जैसे कि आपका इसमें मेन आ जाता है equivalence relation. कौन सा आ जाता है? Equivalence relation. बट इसके लिए आपको तीन चीजें और पता होनी चाहिए जिसको मैं बोलती हूँ क्या। एक तो फर्स्ट आपका आ जाता है Reflexive Relation, एंड सेकंड आपका आ जाता है इसमें Symmetric Relation, एंड थर्ड आपका आ जाता है इसमें Transitive Relation. तो आपको equivalence relation के लिए ये तीन डेफिनेशन पता होनी चाहिए, क्योंकि ये तीन भी आपके relation ही है। अगर ये तीनों आपके जो है होल्ड हो जाता है तो आपका जो है क्या हो जाता है, equivalence relation. Okay, equivalence relation आपका बन जाता है अगर ये तीनों जो है relation सेटिस्फाई हो जाते हैं किसी भी सेट में। ओके, तो आइए एक बार देखते हैं हम इसकी डेफिनेशन और एग्जाम्पल, ताकि आपको और इसमें क्लैरिटी आ जाए। ओके, सो यार स्टूडेंट्स लेट्स डू दिस। तो गाइज यहाँ पे देखो मैंने ये डेफिनेशन लिख ली है Reflexive की, Symmetric and Transitive. ओके, तो अब एक एक करके हम ये डेफिनेशन समझते हैं, क्योंकि इसमें जो बच्चे हैं वो लास्ट तक कंफ्यूज होते रहते हैं कि मैम इनको हम लिखें किस तरीके से, ठीक है, क्योंकि ये आपके थोड़े प्रूविंग टाइप आते हैं क्वेश्चंस और इसमें थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट लिखना होता है, मैथमेटिकली इसमें कम होता है, ठीक है। तो आपको ये वाला जो कॉन्सेप्ट है अच्छे तरीके से समझना पड़ेगा और समझोगे तभी आप लिख पाओगे। ओके, तो यहाँ पे देखो आपके पास क्या है, first type of relation Reflexive. तो Reflexive का मतलब सिंपल यहाँ पे आपका होता है कि यहाँ पे आप एक ही एलिमेंट चूज कर रहे हो और उस एलिमेंट को आप कंपेयर सेम एलिमेंट से कर रहे हो, ठीक है। अगर वो आपका आर में बिलोंग कर जाता है तो मतलब वो क्या है, एक आपका Reflexive सेट है, Reflexive Relation. जैसे मैं इसमें एग्जांपल देती हूँ, जैसे मेरी जो हाइट है, ठीक है, मैं अपनी हाइट को अगर मैं कंपैरिजन कर रही हूँ, मतलब अपनी हाइट से, मतलब मेरी हाइट मैंने ले ली, मतलब सपोज, अ, कुछ मतलब कितने भी आप सेंटीमीटर ले सकते हो, लाइक, लाइक 165 हाइट ले ली मैंने सेंटीमीटर में, ठीक है, वो हाइट मेरी तो सेम ही रहेगी ना अगर मैं खुद से ही कंपेयर करूंगी तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। अब जैसे मैं ये आपको सेट में एग्जाम्पल दिखाऊं तो जैसे मैंने लिख दिया एक सेट में 1 1 1 2, ठीक है, 2 1 और 1 3 3 1, ये मैंने एक सेट आपके सामने डिफाइन कर दिया। तो यहाँ पे देखो 1 और 1 की अगर मैं बात कर रही हूँ और इसमें सपोज मैंने दो तीन और relation लिख लिए, 2 2 comma 2 and 3 comma 3 भी मैंने लिख लिया, ठीक है। तो इसमें आप क्या देख पा रहे हो, अगर मैं यहाँ से 1 चूज कर रही हूँ तो जो 1 है वो खुद के साथ तो इसमें relation बना ही रहा है ना, 1 और 1 इसमें एग्जिस्ट कर रहा है, 2 कॉमा 2 भी इसमें एग्जिस्ट कर रहा है, 3 कॉमा 3 भी इसमें एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, एक Reflexive Relation हो गया। ओके, तो नेक्स्ट टाइप जो relation आता है वो क्या आता है, Symmetricrelation. तो Symmetric में थोड़ा सा डिफरेंस है, इसमें आप क्या करते हो, दो एलिमेंट चूज करते हो, ठीक है। जैसे ए वन और ए टू आपने चूज कर लिए, उनके बीच में आप relation देखते हो। अगर आपने ए वन ए टू दिखा दिया कि आर में बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो जैसे कि मैं कोई एलिमेंट लेती हूँ यहाँ पे, जैसे थ्री फोर मैंने ले लिया, तो अगर किसी, जैसे मैंने सेट बना दिया ए, ये अगर इसी सेट में आपका फोर एंड थ्री भी बिलोंग कर रहा है तो आपका वो क्या हो जाएगा, एक Symmetric Relation. Because definition हमारी क्या कहती है कि if A one comma A two belongs to R implies that A two comma A one is also belongs to R. Okay, तो मतलब कि आपका ए वन ए टू अगर बिलोंग कर रहा है आर में तो आपका ए टू और ए वन मतलब उल्टा भी बिलोंग करना चाहिए आर में। जैसे मैंने थ्री फोर लिया तो फोर थ्री भी इसमें बिलोंग कर रहा है, तो ये आपका क्या हो गया, एक Symmetric Relation हो गया, राइट। अब जैसे ये वाला एग्जाम्पल है, इसमें मैंने वन टू दिखा दिया तो टू वन भी है, वन थ्री है तो थ्री वन भी है इसमें, है ना। तो वो आपका कैसा सेट हो गया, एक Symmetric सेट हो गया, मतलब Symmetric Relation हो गया, सॉरी। ओके, तो नेक्स्ट जो है आपका वो क्या है, transitive Relation. अब transitive में थोड़ा सा डिफरेंस है, जैसे आप क्या देखते जा रहे हो, पहले एक एलिमेंट था उसको हम खुद से ही कंपेयर कर रहे थे, फिर हमने दो एलिमेंट ले जो आपस में ही रिलेशन है, ठीक है, और अब हम ले रहे हैं transitive. Transitive में आप चूज करते हो तीन एलिमेंट। ओके, तो यहाँ पे देखो पहले आप करोगे क्या, A one comma A two अगर बिलोंग कर रहा है आर में, दूसरा अगर ए टू कोमा ए थ्री भी बिलोंग कर रहा है आर में, अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है तो this implies that A one comma A three भी बिलोंग कर जाए अगर आर में, तो वो आपका हो जाएगा transitive relation. For all A one comma A two and comma A three belongs to A, ठीक है, मतलब आपके A one comma A two comma A three, A one A two A three सारे बिलोंग कर रहे हैं ए में। ओके, तो यहाँ पे जैसे मैंने एग्जाम्पल लिखा है एक कि वन टू आपका बिलोंग कर रहा है ए में, ठीक है, अब two three, two three belong इसमें नहीं कर रहा, तो मतलब आपका ये एक transitive Relation नहीं है। बट अगर मैं कुछ इस टाइप से रिलेशन बना दूं इस तरीके से, ए इज इक्वल टू, मतलब इसी में अगर मैं इसमें टू थ्री ही भी डाल, तो टू थ्री भी मैंने डाल दिया, तो one two is belonging to this set, two three is belonging to this set, ठीक है। अब थ्री कोमा वन, मतलब पहले मैंने लिया वन टू, फिर मैंने लिया टू थ्री, आपने तीन एलिमेंट चूज कर लिया ना, A one A two A two A three. So suppose one जो है मेरा A one, two is A two, अब ये मैंने ए टू और ये ए थ्री, तो A one A two A two A three मैंने बिलोंग कर लिया इसमें आर में, मतलब ए सेट में वन टू टू थ्री। अब यहां से अगर मेरा A one comma A three भी बिलोंग कर जाए आर में, तो आपका equivalence मीन्स वन कोमा थ्री, तो वन कोमा थ्री इसमें बिलोंग कर रहा है, यस कर रहा है ये वाला, है ना, तो ये आपका क्या हो गया, एक transitive Relation. तो अब एक बार देख लेते हैं equivalence Relation. तो जैसे मैंने पहले ही बताया स्टार्टिंग की वीडियो में कि अगर आपके तीनों ये रिलेशन सेटिस्फाई हो जाते हैं एक क्वेश्चन में, तो वो आपका equivalencerelation हो जाएगा। ओके, तो जैसे इस क्वेश्चन में आपका Reflexive हो रहा है, ठीक है, एंड, uh, अगर मैं देखूं आपका Symmetric, ठीक है, तो Symmetric के लिए वन टू टू कोमा वन भी है और टू थ्री अगर थ्री कोमा वन भी है, थ्री कोमा टू भी है, तो टू थ्री है, इसमें अगर मैं कर दूं थ्री कोमा टू भी, तो वो भी इसमें बिलोंग कर रहा है, अभी मैंने मतलब डाल दिया उसमें सेट, ठीक है, तो ये आप देख सकते हो कि Symmetric भी हो गया।
राइट। अब अगर मैं बात करती हूँ transitive की, तो transitive की आपका मैंने वो ऑलरेडी दिखाई दिया कि इसमें transitive तो है ही आपका। ओके, सो गाइज ये हो जाएगा आपका equivalence relation. अभी हम एक दो एग्जाम्पल और कंसिडर कर लेते हैं ताकि आपको और क्लैरिटी आ जाए कॉन्सेप्ट के अंदर। ओके, सो या लेट्स डू दिस। तो गाइज यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल लिया है जिससे आपको काफी क्लैरिटी आएगी इसमें, ठीक है। तो क्या एग्जाम्पल हमारा कह रहा है कि let T be the set of all triangles in a plane, मतलब कि आपके पास सपोज कोई प्लेन है, ठीक है, किसी भी टाइप का कोई प्लेन है, इसमें क्या है सारे ट्रायंगल्स आप कंसिडर कर रहे हो, मतलब किसी भी टाइप के, जैसे ये मैंने कुछ ट्रायंगल कंसिडर कर लिए, ठीक है, मतलब बहुत सारे इसमें ट्रायंगल्स हैं। ओके, तो यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि with a relation in T given by, और किस रिलेशन से है कि टी वन और टी टू जो है आपके क्या है कॉन्ग्रुएंट है टी टू के, ठीक है, मतलब जो ट्रायंगल्स है वो कॉन्ग्रुएंट है। ओके, कॉन्ग्रुएंट का मतलब आप समझ सकते हो कि, अ, सिमिलर टाइप ऑफ। ओके, तो यहाँ पे हमें प्रूव क्या करना है कि show that the relation R is an equivalence relation. अब जब इसने equivalence की बात कर दी, इसका मतलब ये हमारा Reflexive भी होना चाहिए, ये हमारा Symmetric भी होना चाहिए, ठीक है, और ये हमारा transitive भी होना चाहिए, राइट। तो यहाँ पे देखो Reflexive तो इजीली हो जाएगा, क्योंकि अगर आप कोई भी एक इसमें ट्रायंगल चूज कर रहे हो, ठीक है, ये वाला सपोज मैंने ट्रायंगल चूज कर लिया, तो ये खुद से तो कॉन्ग्रुएंट होगा ही ना, क्योंकि खुद के साथ भी इसकी फिगर कुछ इसी टाइप की आएगी, सेम टू सेम, है ना। तो खुद से तो ये कॉन्ग्रुएंट हमारा हो ही गया, खुद के सिमिलर तो हो जा, हो ही जाएगा। अगर मैं खुद की बात करती हूँ तो मेरी खुद की जो हाइट है वो खुद से तो मैच कर ही रही है ना, तो वो आपका क्या हो गया, Reflexive हो गया। अब नेक्स्ट आ जाती है हमारी Symmetric की बात। तो Symmetric की बात देखो आप यहाँ पे क्या चूज कर रहे हो, इसने बोलना है कि जो टी वन है वो आपका कॉन्ग्रुएंट है टी टू के, मतलब आपने दो ट्रायंगल इसमें ऐसे चूज करे जो सिमिलर है, ठीक है। सपोज मैंने एक ट्रायंगल ऐसा कुछ चूज कर लिया और जो दूसरा ट्रायंगल है मैंने वो भी कुछ ऐसा ही चूज कर लिया, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये मैंने सपोज टी वन चूज कर लिया, ये टी टू। अगर टी वन मेरा टी टू के सिमिलर है तो ऑब्वियसली टी टू भी सिमिलर होगा टी वन के, because T one is similar to T two. अब टी वन जो है टी टू के जैसा है तो टी टू भी तो हमारा टी वन के जैसा हुआ है ना। तो ये हमारा क्या क्या है, transitive. Transitive में आपको तीन चूज करने पड़ेंगे, जैसे कि टी वन है हमारा टी टू के कॉन्ग्रुएंट, और जो टी टू है वो सपोज मैंने तीसरा और ट्रायंगल यहाँ पे चूज कर लिया जो इसके कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो आप खुद ही देखो कि टी वन है टी टू के कॉन्ग्रुएंट, मतलब कि जो टी टू है वो टी वन के जैसा ही हुआ बेसिकली, और जो टी टू है वो टी थ्री के कॉन्ग्रुएंट है, मतलब उसके सिमिलर हो गया। तो ऑब्वियसली जो टी वन होगा वो भी तो टी थ्री के कॉन्ग्रुएंट होगा, मतलब कि उसके भी सिमिलर होगा, है ना। तो ये हमारा क्या हो गया, transitive Relation हो गया।
ओके, तो आ, ये हमारा एग्जाम्पल था। आई होप आपको ये एग्जाम्पल अच्छे तरीके से क्लियर हो ही गया होगा। बस आपको डेफिनेशन अच्छे से क्लियर होनी चाहिए तो आप कोई भी क्वेश्चन कर लोगे। ओके, और हाँ, इसको लिखना किस तरीके से, अब आपको सिंपली लिख दोगे कि R is reflexive as T one is congruent to T one itself, मतलब कि जो एक ट्रायंगल होगा खुद के तो कॉन्ग्रुएंट होगा ही होगा, ठीक है। दूसरा आप लिख दोगे कि T one is congruent to T two and T two is obviously congruent to T two T one, ठीक है। तो ऑब्वियसली वो symmetric हमारा हो गया। एंड सिमिलरली आप लिख दोगे transitive के लिए। ओके, सो ये हमारा इसमें लिखने का तरीका रहेगा, मतलब ये इसलिए हमारा क्या हो जाएगा, equivalence relation. ओके, अब जैसे मैं एक एग्जाम्पल और लेती हूँ आपके सामने, एक परपेंडिकुलर वाला एग्जाम्पल ले लेती हूँ, ठीक है। एक लाइन है सपोज, मतलब एक सेट मैंने ऐसे चूज कर लिया, सपोज एक L one comma L two such that L one is perpendicular to L two, ठीक है। ये मैंने एक relation आर चूज कर लिया, ये different example I am taking. Okay, तो यहाँ पे देखो इसमें हम परपेंडिकुलरिटी वाला इसमें कॉन्सेप्ट हम दिखा रहे हैं। तो अब देखो मैंने एक लाइन चूज करी सपोज ये वाले, तो क्योंकि reflexive के लिए आपको एक लाइन ही चूज करनी पड़ेगी एल वन, ठीक है। तो क्या ये इसके खुद के ही परपेंडिकुलर होगी? नहीं होगी, इसमें आपको कुछ दिख ही नहीं रहा परपेंडिकुलर वाला, तो ये जो है आपका reflexive सेट हमारा नहीं होगा, तो दिस हमारा reflexive नहीं हो सकता। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं symmetric की, तो आप उसमें दो लाइन चूज करोगे जो L1 होगी परपेंडिकुलर के L2 के, ठीक है। सपोज मैंने दूसरी, जैसे ये हमारे पास सपोज एक ही लाइन थी L1 मैंने चूज कर लिया इसको, और मैंने दूसरी लाइन इस तरीके से चूज कर ली जो कि है हमारी क्या, L2, ठीक है। तो आप क्या देख पा रहे हो कि जो L2 है वो परपेंडिकुलर है L1 के, because this is making 90 degree angle, ठीक है। And L1 is also perpendicular to L2 because this is also making 90 degree angle, है ना। तो मतलब L1, L1 is perpendicular to L2 and L2 is also perpendicular to L2, means L1 perpendicular है L2 पे एंड L2 परपेंडिकुलर है L1 पे। तो ये आपका हो गया symmetric, मतलब कि ये आपका जो है symmetric तो आपका हो जाएगा, है ना। अब तीसरी जो बात आती है वो हमारी इसमें आ जाती है कि transitive होगा नहीं होगा। अब transitive के लिए देखो L1 है L2 के परपेंडिकुलर, L2 है सपोज मैंने अब L2 मैंने ऐसा चूज कर लिया कि L1 और L2 तो हो गए परपेंडिकुलर, अब मेरे को L3 ऐसा चूज करना पड़ेगा जो L2 उस पर परपेंडिकुलर हो। सपोज मैंने ऐसे लाइन चूज कर ली, ठीक है, तो आपका ये L2 जो है वो परपेंडिकुलर हो गया L3 पे, राइट। बट आप क्या देख पा रहे हो कि जो L1 और L3 है वो तो पैरेलल लाइंस हो गई, तो ये तो आपके परपेंडिकुलर है ही नहीं, है ना। सो ये आपका जो है transitive Relation आपका नहीं होगा और इसलिए ये आपका equivalence Relation भी नहीं है।
Okay, so yeah guys, I hope, uh, ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा अच्छे से विद एग्जाम्पल्स। ओके, तो एक्सरसाइज में इसके और कुछ एग्जाम्पल्स गिवन है, तो पहले आप एग्जाम्पल करना, फिर आप एक्सरसाइज ट्राई करना पूरे अच्छे से, ठीक है। तो इतने आप एक्सरसाइज वगैरह ट्राई करना, और जो इसमें मुझे लगता होगा क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है और आप लोगों को क्लियर नहीं हुए होंगे तो वो मैं ऑब्वियसली वीडियो के थ्रू एक्सप्लेन करूंगी। Okay, so yeah guys, thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन आप वीडियो देखते रहिए और डाउट आता है तो कमेंट में कमेंट करते रहिए। ओके, सो या बाय बाय।